नमस्कार, मैं हूं Kamal Shrimali. आप सभी का स्वागत अभिनंदन दीपावली के इस पावन पर्व त्योहार में। आज मैं आपको बता रहा हूं विशेष रूप से दीपावली का मुहूर्त। ये आपने भली प्रकार सुनना है, समझना है और नोट करके रखना है। दीपावली भारतवर्ष में मनाए जाने वाला हिंदुओं का एक ऐसा पर्व है जिसके बारे में लगभग सभी जानते हैं। प्रभु श्री राम की अयोध्या वापसी पर लोगों ने उनका स्वागत घी के दिए जला करके किया। अमावस्या की काली रात भी रोशन हो गई, अंधेरा मिट गया, उजाला हो गया, यानी कि अज्ञानता के अंधकार को समाप्त करके ज्ञान का प्रकाश हर ओर फैलने लगा। इसलिए दीपावली को प्रकाशोत्सव भी कहा जाता है। दीपावली का त्यौहार जब आता है तो साथ में अनेक त्यौहार साथ में लेकर के आता है। एक और ये जीवन में ज्ञान रूपी प्रकाश को लाने वाला है, तो वहीं सुख समृद्धि कामना के लिए दीपावली से बढ़कर कोई त्यौहार नहीं होता। इसलिए इस अवसर पर लक्ष्मी की पूजा भी की जाती है। दीपदान, Dhanteras, गोवर्धन पूजा, भाई दूज आदि सभी त्यौहार दीपावली के साथ साथ ही मनाए जाते हैं। सांस्कृतिक, सामाजिक, धार्मिक और आर्थिक हर लिहाज से दीपावली बहुत ही महत्वपूर्ण त्यौहार है। वर्तमान में तो इस त्यौहार ने धार्मिक भेदभाव को ही भुला दिया है और सभी धर्मों के लोग इसे अपने अपने तरीके से मनाने लगे। हालांकि पूरी दुनिया में दीपावली से मिलते जुलते त्यौहार अलग अलग नामों से मनाए जाते हैं, लेकिन भारत में विशेषकर हिंदुओं में दीपावली का त्यौहार बहुत ज़्यादा मायने रखता है। दीपावली और लक्ष्मी पूजा एक दूसरे के पूरक है। माता लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए इस दिन को बहुत ही शुभ माना जाता है। घर में सुख समृद्धि बनी रहे और माँ लक्ष्मी स्थिर बनी रहे, आपके घर में माँ लक्ष्मी स्थिर रहे, इसके लिए दिन भर माँ लक्ष्मी का उपवास रखने के उपरांत सूर्योदय के पश्चात में प्रदोष काल के दौरान स्थिर लग्न आता है, वृषभ लग्न आता है, इस लग्न में माँ लक्ष्मी की पूजा की जाती है। अर्धरात्रि में एक सिंह लग्न भी आता है, वह भी स्थिर लग्न है, उसमें भी कुछ लोग लक्ष्मी की पूजा उपासना करते हैं। दीपावली हिंदू धर्म का सर्वाधिक महत्वपूर्ण धार्मिक पर्व है। दीपावली के सायंकाल में यदि यानी प्रदोष काल के शुभ मुहूर्त में माता लक्ष्मी, भगवान गणेश के साथ साथ माता सरस्वती, धन के देवता कुबेर और माँ काली की पूजा होती है। अब इस वर्ष लोगों में कुछ कंफ्यूजन है, ठीक है, दीपावली किस दिन आरंभ होगी अर्थात अमावस्या कब आरंभ होगी? तो 27 अक्टूबर 2019 को दोपहर में बारह बजकर के बाईस मिनट से अमावस्या आरंभ हो जाएगी और 28 अक्टूबर अर्थात अगले दिन 28 अक्टूबर 2019 को प्रातः नौ बजकर के आठ मिनट पर अमावस्या समाप्त हो जाएगी। इसलिए जो प्रदोष व्यापिनी अमावस्या होने से इस दिन लक्ष्मी पूजन करना शास्त्र सिद्ध है, इसलिए कोई कंफ्यूजन वाली बात नहीं है। जिस दिन प्रदोष काल हो उस दिन दीपावली मनाई जाती है। तो 27 तारीख को अमावस्या भी होगी, प्रदोष काल भी होगा, तो दीपावली मनाना शास्त्र सिद्ध है, मुहूर्त है। अब बात करते हैं दीपावली पूजन के मुहूर्त की। दीपावली और लक्ष्मी पूजा रविवार 27 अक्टूबर वो लक्ष्मी पूजन का शुभ मुहूर्त जो प्रदोष काल के समय होगा, और प्रदोष काल का समय होगा सायंकाल में पाँच बज के छप्पन मिनट से रात्रि को आठ बज के तीस मिनट तक। और इसी समय काल में शुभ का चौगड़िया भी आ जाएगा। शुभ का चौगड़िया का जो मुहूर्त होता है वो सायंकाल में छः बज के चवालीस मिनट से आठ बज के चौदह मिनट तक रहेगा। कुछ लोग जो तंत्र को जानने वाले हैं वो दीपावली की रात्रि में महानिशा काल में मुहूर्त करते हैं। तो महानिशा काल का मुहूर्त क्या है? मध्य रात्रि में ग्यारह बज के उनचालीस मिनट से रात्रि को बारह बज के तीस मिनट तक ये लक्ष्मी पूजा का महानिशा काल का मुहूर्त रहेगा, विशेष मुहूर्त कहा जाता है इसे। अब मैं बताता हूँ ज्योतिषियों का मुहूर्त, जो हम लोग हर किसी के घर में जाकर के, फैक्ट्री में जाकर के अपने घर में ही पूजा करेंगे तो स्थिर लग्न में पूजा करेंगे। यदि स्थिर लग्न की गणना है तो चौगड़ियों को गणना करने की जरूरत नहीं रहती है। दीपावली मुहूर्त स्थिर लग्न में होते हैं तो स्थिर लग्न में चार मुहूर्त होते हैं। पहला है वृश्चिक लग्न जो प्रातःकाल में आ जाता है आठ बजकर तेईस मिनट से दस बज के चालीस मिनट तक। एक दोपहर में कुंभ लग्न आता है, वह भी स्थिर लग्न है, दोपहर में दो बज के सत्ताईस मिनट से तीन बज के अट्ठावन मिनट तक। फिर सायंकाल प्रदोष काल के समय आता है वृषभ लग्न, सात बज के तीन मिनट से रात को नौ बजे तक। और एक मुहूर्त आता है अर्धरात्रि में सिंह लग्न, एक बज के इकतीस मिनट से लगा करके तीन बज के छियालीस मिनट तक। यह सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त होगा क्योंकि इसी मुहूर्त के समय स्वाति नक्षत्र भी इसमें सम्मिलित हो जाएगा। तीन बज के सोलह मिनट पर स्वाति नक्षत्र सम्मिलित होने से सिंह लग्न का जो समय काल है वो और ज़्यादा उपयोगी हो जाएगा, और ज़्यादा लाभदायक हो जाएगा, और ज़्यादा विशेष मुहूर्त हो जाएगा। अब इसके साथ में एक विशेष बात और है कि जब आप दीपावली की पूजा उपासना करोगे, ठीक, जब आप गहनों की पूजा करेंगे, जब आप लक्ष्मी को स्थायी करोगे, अतः लक्ष्मी की पूजा करके आप सारा सामग्री वहीं छोड़ करके उठ जाएंगे, तो अगले दिन वो सारी सामग्री वापस एकत्रित करके यथास्थान रखी जाती है, चाहे वो तिजोरी हो, चाहे अलमारी हो, चाहे संदूक हो, जो कुछ भी जहाँ से भी आपने मूर्ति ली है, जहाँ से आपने सिक्के लिए, जहाँ से आपने गहने लिए, उसको रखने का भी विशेष मुहूर्त होता है। आपको ध्यान हो या नहीं ध्यान हो, लेकिन उसका मुहूर्त का बहुत मायने है। सोमवार को 28 अक्टूबर को मॉर्निंग में प्रातः छः बज के अड़तालीस मिनट से सात बज के तीस मिनट तक अमृत का चौगड़िया होगा, उसमें आप ये सामग्री वापस पुनः यथास्थान रख सकते हैं। यदि ये समय निकल जाता है, इसके पश्चात नौ बज के चौंतीस मिनट से दस बज के अट्ठावन मिनट तक शुभ का चौगड़िया होगा, उसमें भी आप अपनी जो सामग्री है, जो गहने हैं, वो पुनः यथास्थान रख सकते हैं। दोपहर में एक और मुहूर्त आता है ग्यारह बज के उनसाठ मिनट से बारह बज के चवालीस मिनट तक, इसे अभिजीत मुहूर्त कहा जाता है। जब कोई मुहूर्त समझ में नहीं आए तो अभिजीत मुहूर्त को सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त कहा जाता है।
दोपहर के समय में एक मुहूर्त आएगा, एक बज के पैंतालीस मिनट से तीन बज के आठ मिनट तक चंचल का चौगड़िया रहेगा, उसमें भी आप सारी सामग्री को यथास्थान पुनः अपने स्थान पर रख सकते हैं। और जो सायंकाल के समय सामग्री को पुनः यथास्थान रखना चाहते हैं वो सायंकाल में तीन बज के आठ मिनट से पाँच बज के पचपन मिनट तक लाभ और अमृत के चौगड़िए में सभी सामग्री को पुनः यथास्थान स्थापित कर सकते हैं। इस प्रकार आप लक्ष्मी का पूजन भी मुहूर्त में करेंगे और वापस सामग्री को रखने का जो कार्य है वो भी मुहूर्त के अनुसार करेंगे। तो मुहूर्त को रखने का, सामग्री पुनः यथास्थान रखने का भी मुहूर्त, विलक्षण मुहूर्त सब दीपावली की रात्रि को पूजा करने के बाद ही देखा जाता है। तो मैंने आपको दीपावली की पूजा का, स्थिर लग्न का भी और वापस पुनः सामग्री रखने का, अर्थात वो सामग्री जो उठाई जाती है उसका भी मुहूर्त होता है, वो भी मैंने बतला दिया है। तो ये मुहूर्त आप ध्यानपूर्वक कहीं नोट कर लें और नहीं तो इस वीडियो को रिकॉर्ड कर लीजिए, सेव कर लीजिए, उससे आपको उस समय ज़्यादा इधर उधर झांकना नहीं पड़ेगा, वापस देखना नहीं पड़ेगा, ढूंढना नहीं पड़ेगा। और कई बार ऐसा होता है कि जब जिस चीज़ की ज़रूरत होती है तब वो चीज़ नहीं मिल पाती है। तो समय से पहले इन सब बातों के ऊपर जानकारी कर लीजिए, आपने क्या करना है, सामान कब रखना है, तो एक पेपर पे लिख करके वो पेपर यथास्थान अच्छी जगह रख दीजिए, चाहे पूजा स्थान में रख दीजिए, चिपका दीजिए कहीं पर, तो आपके लिए सुरक्षित एक प्रकार से मुहूर्त हो जाएगा। मैं आशा करता हूं कि आप जो धर्म प्रेमी गण हैं वो इस दीपावली पर अपने मन, वचन और कर्म से बहुत अच्छे ढंग से, बहुत भली प्रकार श्रद्धा भाव से लक्ष्मी की पूजा उपासना करेंगे, लक्ष्मी को अपने घर पर आमंत्रित करेंगे और ऐसा वातावरण बनाएंगे कि लक्ष्मी सदैव चिरकाल के लिए आपके घर पर स्थिर ही हो जाए। लक्ष्मी का अर्थ है घर में प्रसन्नता रहना, आमदनी होना, और आमदनी वही आदमी कर सकता है जो स्वस्थ हो। तो एक प्रकार से हम स्वस्थ रहें, हम धन कमाते रहें, अपने परिवार को पालन पोषण करते रहें, अपने परिवार जो बुजुर्ग हैं उनका ध्यान रखते रहें और स्वस्थ रहिए, प्रसन्न रहिए, अपना अपने परिवार वालों का ख्याल रखिए। आप सभी को मेरा नमस्कार, शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे, माँ लक्ष्मी आपकी रक्षा करे। धन्यवाद।
इस दीपावली रहे तैयार माँ लक्ष्मी और धनाध्यक्ष कुबेर आ रहे हैं आपके द्वार, लेकर सुख समृद्धि, कीर्ति, वैभव अपार। दीपावली एक ऐसा पर्व है जो अमावस्या की काली अंधेरी रात को भी प्रकाश पर्व में बदल देने की क्षमता रखती है। अब आप ही सोचिए कि ये पर्व क्या आपके जीवन के अभाव, अशांति, कलेश को नहीं मिटा सकती?
जी हाँ, मिटा सकता है। यदि आपको भी आशीर्वाद मिल जाए, ईश्वर का मार्गदर्शन मिल जाए, गुरु का सहयोग मिल जाए, दिव्य शक्तियों का, प्रभावशाली मंत्रों का और विलक्षण सामग्रियों का, तो आप भी बदल सकते हैं अपना जीवन इस दीपावली पर पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ। साक्षात मां लक्ष्मी को आमंत्रित करें इस अमूल्य अक्षय लक्ष्मी कुबेर कलश के माध्यम से और प्राप्त करें समृद्धि, शांति, सुख, सफलता पूरे वर्ष भर। इस कलश में समावेश है 27 विलक्षण सामग्रियों का। इन एक एक सामग्री को मंत्र जाप, अनुष्ठान, प्राण प्रतिष्ठा से जागृत किया है पंडित श्रीमाली जी के सानिध्य में विद्वान कर्मकांडी पंडितों द्वारा, ताकि आपको मिले अथाह धन, यश, कीर्ति, वैभव। तो देर किस बात की, एक क्षण भी व्यर्थ गवाए बिना आज ही अभी ऑर्डर करें दीपावली पैकेट का और इस बार रोक ही ले मां लक्ष्मी को चिरकाल तक के लिए।